नमस्कार दोस्तों मेरा नामे सिधार्थ और आप देखरें मेरा यूटूब चैनल टेक्निकल सिधार्थ आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप कम से कम टाटा खर्च करके यूटूब पे मुवीज या कोई वीडियो आप अपलोड कर सकते हो ये वीडियो नहीं लोगों के लिए है जो किसी का वीडियो डाउनलोड करके या कॉपी करके डाउनलोड करके वो अपलोड करते हैं जिसे कि आप लोग भी जानते होंगे कि आपको वीडियो डाउनलोड करने में, फिर उसके बाद अपलोड करने में कम से कम 1GB का डाटा खर्च हो जाता है, तो मैं जो आपको ये ट्रिक बताने जा रहा हूं, इसमें आपको 500KB से 1MB से जादा खर्च नहीं होगा, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं अपना Google Chrome Open करूंगा, Chrome Open करने के बाद ही आप देख लोगे कि YouTube Channel Open है, तो अगर आपको इसमें से आपको कोई से भी वीडियो लगे कि आपको अपने YouTube Channel पे अपलोड करना है, तो बस एक बहुत ही सिंपल सा step है, बस आपको करना इतना है कि इस वीडियो पे आप राइट किलिक करो, राइट किलिक करने के बाद आप ये copy link address कर दो, copy link address करने के बाद आपको एक website open करना है, जिसका नाम है q-downloader.net, तो यहाँ पर जागर के आपको ये link paste कर देना है, Ctrl-V मैंने paste कर दिया, पेस्ट करने के बाद आपको download पे किलिक कर देना है, आप ये देख रो, download पे किलिक करने के बाद यहाँ पे quality का option आ गया, और size का option आ गया, format का option आ गया, तो आपको करना इतना है कि जैसे 720 pixel है, आपको देखे, इसमें आपका data नहीं जा रहा, बस data इतना गया आपका कि आपने किसी और YouTube चैनल आपने खोला, उसमें से एक वीडियो बस copy किया, बस YouTube ये page खुलने में जितना data गया, उतना ही आपका खर्च होगा, और फिर उसके बाद दूसरा क्या, कि यू-downloader.net का वेपेज खुलने में जितना data खर्च होता है, उतना आपका data गया, मुश्किल से दोनों page मिला करके आपका 100-200k भी आपका data खर्च होआ भी तक, तो उसके बाद आपको करना है इतना ये download का जो option है, यहाँ पर इसको आप right click करके आप इसे copy link address कर लो, copy करने के बाद आपको एक और website आपको open करना है, उसका नामे multcloud.com, इस पर आपको ID बनाना होगा, और ID आपको उसी Gmail account से बनाना होगा, जिसके थुरू आप अपना YouTube चैनल चला रहे हो, ठीक है, तो उसमें करने के बाद आपको बस यहाँ पर देखिए, आपको जैसे आप इसमें ID आप बनाते हो, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर Google Drive का option आजाता है, ठीक, तो Google Drive का option आने बाद इस पर आपको click करना है, यहाँ से copy इ dawड़ा था, यहाँ पर paste करने के बाद आपको file का नाम देना है, अगर आपको movie का नाम पता है, वो उस movie का नाम क्या है, तो आप movie का नाम दे दो, ने तो ABCD कुछ भी, .mp4 आपको कर देना है, इतना करने के बाद आपको शिर्फ OK कर देना है, ओके करने के बाद आपको यहां से मैं प्रोचेसिंग इसका दिखा देता हूँ URL टास्क आप यह देख लो यहां पर अल्रेडी एक हो रहा है तो इसके होने के बाद यह एक अप्लोड होता है इसके होने के बाद यह दुबाड़ा जो अभी मैंने डाला है वो अप्लोड होगा तो इसमें आपका मूस्किल से चलिए तीन वेबसाइट आपने ओपेन किया तो तीनों मिला के माल लो 400 के भी आपका डाटा खर्च हुआ चार सो नहीं 500 के भी माल लो ज्यादा ज्यादा 500 के भी आपका डाटा खर्च हुआ बस इतना ही कर देना है इसके थोड़ी दिर के बाद दो मिनिट के बाद यहां पे वो मूवी का लिस्ट आ जाएगा जैसे मैं जैसे आप यहां पे देखरो एडाट एंपी 3 मैंने ऐसी कोई भी नाम दे रखा है यहां पे आप देखरो साइज सो कर रहा है तो अब आप सोसरे में इससे यूटूब पे अप्लोड कैसे करना है अभी तक आपने नहीं किसी मूवी को डाउनलोड किया है नहीं आपका डाटा खर्च हुआ है पांसो केवी से ज्यादा और नहीं मतलब आपको इंतिजार करना पड़ा कि मतलब डाउनलोड होगा फिर डाउनलोड करने वाद अपलोड करना है है ना आप मैंसे जादा तर लोग जो हैं वह मुज्किल से एक जिवी वाला बान लेते होंगे टेली का एक जवी वाला अगर उसमें से आप एक भी मुवी अगर आप अपलोड कर देते हो डाउनलोड करके तो उसमें आपका साड़ा का सारा नेट ख़तम और आप दिन भर ऐ छांता है कि YouTube का वीडियो कैसे अप्लोड करना है तो यहां कि या मूवी इसका लिंक भी युकल रखा है ठीक है सारी सीजी तो यहां से जब आप। डाउनलोड करते हो किलिक जैसे मैं ने डाउनलोड पर क्लिक किया तो यहां केक्यों लींक कह रहा है फिर क्लिक कि इस टार्ट डाउनओड यह दूसरा इस टेप है जैसे ये यूटूब के अलाभे अगर थर्ट पाटी वेब साइट से अगर आपको वीडियो अप्लोट करनी हो तो वह वो आप कैसे करोंगे बिना data करड़ किए ज़सी start download कर रहा Start download करके आपको ये cancel कर देना है Cancel करने के वाद आपको idm पर जाने के वाद आपको right click करना है so properties में जाना है 他的 went ये address दीख आपको इसको control एक करके control c copy कर लेना है और copy कर लेने के बांपको same process करना है यह मल्ट क्लॉड पे जाना है अप्लोड में जाना है और यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर जाना है और थर पाटी का जो आप कॉपी पेस्ट करोगे उसका उटमेटिक डिफॉल्ट आपको नाम आ जाएगा इसमें भी मैं कुछ एडिट कर देता हूं ठीक है और उसके वाद आपक क्या मेरी में डिवाइस में नहीं जा रहा है इसमें आपका कोई भी डाटा कर्च नहीं हो रहा है और यह 720 पिक्सल का है में जब आ जाते हैं तो इसे यूटूब पर कैसे अपलोड करते हैं तो चलिए देखते हैं तो यहां आप लोड पर जाने के पाद यहाँ कोई सा भी कोई साथ प्राइव प्राइब ऑप्षा अपन्पीस होई तो आप सेडियो और अपको इमपोर्ट पर जाना है एक बार मैं इसे क्लोज करके फिर सो पेंड करूंगा दिखा दूं इंपोर्ट वीडियो इंपोर्ट यूर्ड वीडियो फॉरॉम गूगल फोटो ठीक है आपने जो भी यहां पर वीडियो जो आपने अपलोड किया यह सारे गूगल ड्राइव और गूगल फोटो में चले जाते हैं तो आप डेरेक्टली यहां इम्पोर्ट पर जा करके यहां पे देख लो साडrine मुवी जो भी मैंने एहां और अचाथ है दियां जाते हैं इसे मडहgrade यहां लिस्ट में आ जाते हैं तो बस आपको एगल आपएक करके चाहते हो तो एक करके अपड्रोड होने मैं ठीक है मैंने यह सलेक्ट कर लिया आप अगर आप डाउनलूड करके अप्लोड करते होत यहां पर अप्लोड पहले आता है जब अप्लोड हो जाता है उसके बाद प्रोसेसिंग का अप्शन आता है लेकिन आप यहां पर देख लो डिरेक्ट प्रोसेसिंग को अप्शन आ गया है ठीक है और जैसी सारे में वन परसेंग वर परसेंट हो जाए इसमें कोई भी आपका डाटा खर्स बस सब्सक्राइब कर सकते हो तो बस इतना करने के बाद आपको सेड्यूल ऑल कर देना है और बस इतना ही और यह सारे वीडियो आपके यूट्यूब चैनल पर अप्लोड हो जाएंगे और पब्लीश हो जाएंगे इसमें आपका इस इन सारे प्रोसेस में आपको मुश्किल से 500 KB से 1 MB तक आपका डाटा खर्च होता है अगर आपको 1 GB अगर आपको मिलता है तो एक दिन में आपको कुछ नहीं तो लगए एक हजार मुवी आप अप्लोड कर सकते अगर आप 50 मुवी जगर आप अप्लोड करते हो पचासों को अगर आप अलग अलग डेट में अगर सेड करना मत भूलना धनिवाद